सुप्रभात बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी कुशल मंगल होंगे, स्वस्थ होंगे। ठीक है, तो आइए चलिए अपने प्रथम पाठ पर चलते हैं, जिसका नाम है शब्द परिचय। ऑलराइट, तो मैंने आपको पिछली कक्षा में बताया था कि यहाँ पर हमें बहुत से शब्दों के बारे में परिचित करवाया गया है, अवगत करवाया गया है, और वो कौन से शब्द हैं यहाँ पर जो है वो अकारांत पुल्लिंग शब्दों से हमें परिचित करवाया गया है। अकारांत पुल्लिंग शब्द वे शब्द होते हैं, जैसा कि आपने hindi में पढ़ा था कि पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द। पुल्लिंग शब्द मतलब जिन जिन शब्दों से हमें पुरुष जाति का बोध हो वो पुल्लिंग शब्द कहलाते हैं, और स्त्रीलिंग शब्द जिन शब्दों से हमें स्त्री जाति का बोध हो वो स्त्रीलिंग शब्द कहलाते हैं। और अकारांत शब्द वे शब्द होते हैं जिनके अंत में अ आता है, जैसे छात्र, छात्र के अंत में किसका साउंड आ रहा है? अ का। और बालक, बालक शब्द के अंत में अ का। राम, राम के अंत में अ का। तो इस प्रकार से ये ये सभी शब्द जो हैं वो अकारांत शब्द हैं। तो चलिए पाठ के जो पहली चार लाइनें थी वो हमने पढ़ ली थी, उसके आगे हम अध्ययन करते हैं। वो पंक्तियां इस प्रकार से हैं। देखिए, सह कह, यहाँ पर सह का मतलब होता है वह, वह क्या है? सह शौचिकः, वह दर्जी है। शौचिकः किम करोति, दर्जी क्या करता है? किम सह खेलती, क्या वह खेलता है? न सह वस्त्रम सिब्यति, नहीं वह वस्त्र सिलता है। ये क्या है? शौचिक। संस्कृत में दर्जी को कहते हैं शौचिक। वह क्या है? दर्जी है। ओके, ये लाइनें तो सबको क्लियर हो गई। देन उसके बाद नेक्स्ट लाइनें देखिए, एतौ कौ, यहाँ पर एतौ, एतौ का मतलब है ये दोनों, कौ कौन, ये दोनों कौन है? एतौ शुनकौ स्त, ये दो कुत्ते हैं। किम एतौ गर्जतः, क्या ये गरजते हैं? न एतौ उच्चै बुक्तः, नहीं ये दोनों भौंकते हैं। यहाँ पर जो शब्द आया है अभी देखिए, एतौ, एतौ का मतलब होता है ये दोनों, शुनकौ ये दोनों कौन है? ये दोनों कुत्ते हैं।
किम एतौ गर्जत? यहाँ पर गर्जत। गर्जत का मतलब है गरजते हैं। क्या ये दोनों गरजते हैं? न, एतौ भुक्तः। नहीं, ये दोनों भौंकते हैं। तो बच्चों, ये था आपका संस्कृत में hindi अनुवाद, ठीक है? तो आप सभी ने ये जो संस्कृत की हमने पंक्तियाँ अभी पढ़ी, इनको अपनी उत्तर पुस्तिका पर लिखना है और गिलास का आप लोगों ने चित्र बनाना है। देन उसके बाद आपने उस संस्कृत की hindi लिखनी है और उसको याद भी करना है, ठीक है? धन्यवाद।
मम्मा। मम्मा।